जेहिन दोस्तो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल ग्यांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ प्राइवेट जोपस के बारे में क्योंकि आप लोगों के इस बारे में काफी सारे कमेंट आते रहते हैं कि सर हमें कुछ ऐसी जोपस के बारे में जानकारी दीजे जहां पर हम अच्छा जो पैकेज है वो पराप्त कर सकें तो आप यहां पर वीडियो को देखें मैं आपको यहां पर एक ऐसे प्लेटफूर्म के बारे में जानकारी देने वाला हूँ जहां से आप लोग काफी अच्छे पैकेज की जो पासकते है इसका प्रोसेस क्या है यहाँ पर आपको step by step पूरी जानकारी दी जाएगी इसलिए आप वीडियो को पूरा देके उसके बाद में आपके मन में कोई सवाल कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट के मादियम से पूछ लीजगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते है दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप सब जानते कि इंडिया के अंदर बहुत सारे candidate ऐसे है जिनोंने अपनी graduation, diploma या फिर PG degree complete कर ली है बट उनमें से कितनों के पास job है मेभी उनमें से 10 से 20 परसेंट के पास मुस्किल से मुस्किल job होगी सभी के पास job नहीं है और ऐसे में उनको ऐसा लगता है कि jobs की कमी है बट मैं आपको बता दू कि tax category के अंदर या फिर software जो एक category है इसके अंदर काफी सारी jobs खाली है जिनकी जो संख्या है वो आपकी 30 लाग पलस है जी हाँ आपने सही सुना 30 लाग पलस पोस्ट खाली है और ये खाली किस वज़े से उसकी आपको एक ऐसा region है वो region ही है कि कुछ लोग वहां तक पहुँच नहीं पाते यानकि उनके पास सही advice करने वाला नहीं है कि हाँ कैसे उन jobs को पाए कैसे उनमें apply करे तो यहाँ पर मैं आपको इसी के बारे में जानकारी दे रहा हूँ कि कैसे आप उन तक पहुच पाएंगे और कैसे आप एक अच्छा package ले पाएंगे अभी यहाँ पर दोस्तों आप लोगों के सवाल ये भी रहते कि सर हमारी जो background है वो non IT है या फिर जो आपकी qualification है वो non IT degree है डिपलोम है यानि कि आपकी tag related stream नहीं थे तो ऐसे में आप लोगों को problem होती है दूसरा सवाल आपका ही रहता है कि सर हमारी CGPA काफी low है और हमारी backlog है तो क्या हम भी यह tag related या फिर software related jobs पा सकते हैं तो इसके बारे में भी यहाँ पर आपको अच्छे से clear किया जाएगा कि कैसे आप percentage unemployed है यानि कि बेरोजगार है उनके पास में कोई job नहीं है और जो बाकी के 40 percentage बचते जिनके पास में job है वो भी low paying job है और उसमें कोई भी growth नहीं है यानि कि अगर उनकी package की बात करें सालाना तो 2 से 3 लाग रुपे ही होता है बट यह काफी काम है क्योंकि आपने लागों प्रोब्लम है और इसका solution यहाँ पर अभी आपको आगे इसके अंदर मिलने वाला है तो मैं आपको यहाँ पर बता दू कि जो आपकी इंडिया के अंदर वैकेंसी है वो कम से कम 30 लाग वैकेंसी टैक के अंदर खाली है और 2023 तक यह आपकी 30 लाग वैकेंसी पूरी तरिके स किरियेट हो जाएगी जो कि आपके द्वारा ही भरी जाएगी तो ऐसा भी नहीं है कि जोपस की कमी है यह बस जो प्रोब्लम है वो आपके सही रास्ता चुनने की वज़े से हो रही है यानि कि आपको सही प्लेटफोर्म नहीं मिल रहा है जिसके माध्यम से आप अच्छी ज होता है अभी प्रोबलम क्या है कि आपको जोप क्यों नहीं मिल रही है तो बेसिकली है कि जो कमपनीज है वो आप तक नहीं पहुच पा रही है या फिर आप यह कैले जी ज़िजी आपको सही रास्ता नहीं मिल रहा है और आप companies तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, जो उनको skill चाहिए, वो skill उन तक नहीं पहुँच पा रहे हैं, ऐसे में वो भी कम job offer करते हैं, और फिर कम jobs के जो package हैं, वो ही उनको मिलते हैं, जो कि उन तक पहुँच पाई हैं, तो यहाँ पर उसी का जो एक आपका ratio है, वो खतम ह और उसके ही बारे में यहां पर लगतार बात की जा रही है अभी गाईज में जो आपको एक्जामपल दे रहा हूं इनका नाम है सुसान्त इन्होंने ग्रेजवेटीड किया है सिविल इंजिरिंग बैक्ग्राउंड के साथ में और इनके पास केवल बेसिक कोडिंग नोलिज इनका नाम है भारगव कुमार इनकी 21 बैक्लोग ती ग्रेजवेशन के टाइम और इसके चलते ही ने प्लेस्मेंट नहीं मिला कैमपेस के अंदर बट अगर मैं अभी की बात करो तो इन्हें अभी 11 लाग रुपे का सालना पैकेज मिल रहा है आफ्टर लर्निंग स्किल्स रिक्वाइड फॉर कंपनीज और ये भी इन्होंने सिर्फ 4.5 मंत के अंदर में पराप्त किया है अब ये जो एक्जामपल है इनको देखने के बाद में आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि ऐसा नोने क्या सीखा जो कि इनको इतनी अच्छी जोब मिली है और इन्होंने कहां से सीखा तो यहाँ पर आपको बताय जाएगा कि कैसे इन्होंने सीखा कहां से सीखा और कैसे ये इतने कम टाइम के अंदर इतनी हाई पेइंग जोब्स को पा सके तो यहाँ पर आपको बताय जाएगा कि basically industry relevant skills क्या है तो इनके जैसे काफी सारे लोग ऐसे है जो कि non IT background से है और उनकी low CGPA है या फिर backlog से है और वो यह same problem face कर रहे है तो उन्हें यहाँ पर कैसे relevant skill चाहिए इन जोब्स को पाने के लिए उसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी दी जाएगी तो यहाँ पर दोस्तों team and training के अगर बात करें तो इसमें मैं आपको बता दू कि all these people followed a proven path called CCBP अब यहाँ पर वो topic आता है जिसके लिए आप काफी time से वेट करें कि किस मादियम से आप लोग इन jobs को ले पाएंगे या फिर इनको access कर पाएंगे तो इन सब ने जो एक process follow किया है वो है आपका CCBP अब यह क्या मैं आपको बता दू कि people who graduated from IITs, IIMS, MITs and other premier institute and also who worked in top MNC यानि कि multinational companies such as Amazon, Microsoft, Intel who developed world class products and have real world product experience have designed this CCBP यानि कि उन्होंने इसको designed किया है So now what exactly is this CCBP, अब यह basically है क्या, तो उसके बारे में आपको अच्छे से मैं बता दू So CCBP a proven curriculum to get a software job रुपे 4.5 lakh से 9 lakh पर अनम, यानि कि यह proven curriculum है, 4.5 lakh रुपे से लेकर के 9 lakh रुपे पर अनम जो पाने का और इसके अंदर basically क्या रहता है, उसके बारे में अगर आपको यहाँ पर जानकारी दी जाए, तो आपको basically यहाँ पर यह सिखाए जाता है कि आपको कौन सी skills की आवश्यक्ता होती है, इन industries and companies के अंदर जो पाने की, कौन सी skills आपको चाहिए, इन इतनी high paying jobs को पाने के लिए, दो जी skills आपको यहाँ पर सिखाए जाएगी, साड़े चार मन्त के अंदर और आप इसमें zero से लेकर के जो आपका full stack specialization है उस तक सीख पाएंगे, और इसके बाद आप लोग यहाँ पर आपकी जो एक proven curriculum है, साड़े चार लाग रुपे से लेकर के 9 लाग रुपे सालाना package का वो आप ले सकेंगे, और इसके अंदर दोस्तों जो आपकी companies participate करती है, वो आपकी 400 plus है, जी हाँ आपने सई सुना, और यहाँ पर आप लोग देख सकते कि 400 plus companies have hired CCBP 4.0 learners, यानि कि 400 से ज़्यादा companies CCBP से सीखे हुए learners को ले चुकी है, और यह जो companies है, कोई छोटी मोटी companies न जन दर गिनी जाती है, तो यह ऐसा भी नहीं है कि कोई छोटी मोटी companies यहाँ से course सीखने के बाद में आपको hire कर रही है, अब यह course कौन कौन से है, जिनके मादिम से आप लोग इन जोब को पास सकेंगे, और किन के लिए यह course design किये गई है, तो basically यह course सभी के लिए design किये गई यह सब आती है, non-IT professional looking to shift to IT वो भी इनको join कर सकते है, इसके अलवा those worrying about low cgpa backlogs वो candidate भी इनको join कर पाएंगे, those with a career gap on the resume यान के जिनका career gap पर वो भी इनको join कर सकते है, इसके अलवा IT professional looking for product development roles वो भी in course को join कर पाएंगे, अब guys इन skills को सीखने के लिए fee plan क्या है वो आप देख ल एक है आपका prepared model दूसरा है आपका post paid model जो आपका prepared model है यह आपको सुरात में 75,000 पे करना होगा आप इसको MI से भी दे सकते है, इसके अलवा जो आपका post paid model है इसमें आपको सुरुआती में यानिके सुरुआती रूप में 35,000 रूपे पे करने है और उसके बाद में दोस्तों उसके पहले देने के आओ सकता नहीं पड़ेगी और इसके अलावा website के उपर इनकी पूरी जानकारी दी गई है आप यहाँ पर वीडियो के description में जो मैंने link दिया है जैसे उसके उपर click करेंगे तो उसको open करना है open करने के बाद यहाँ पर आप एक free demo भी book कर सकते हैं इसके लि language you understand जो जो language आपको आती है वो language आप यहाँ पर select करेंगे फिर यहाँ पर दोस्तों आपको occupation select करने कि आपका occupation क्या है looking for a job college student जो भी है वो आप यहाँ पर select कीजेगा then आता है select date to book a salute आपको एक date select करने है जिस date में आपको test देना है यहनके आपको sorry demo लेना है इसके बाद आप आपको request a demo के उपर click करने है then आपकी request चली जाएगी और फिर आप इसके website के उपर से पूरी की पूरी जानकारी access कर सकते है तो यह एक बहुत ही अच्छी जानकारी जो कि मुझे लगी मैंने सचा आप logo तक दी जाए I hope आपको यहाँ पर जानकारी पसंद आई होगी कोई सव कोई doubt रहा गया हो तो आप comment के मादिम से पोच लीजेगा